अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। सो गाइस, कार्डियोलॉजी या कार्डियो रेस्पिरेटरी सिस्टम तो हम लोग पढ़े थे। सो मैंने सोचा कि इसके साथ साथ जो है Integumentary भी स्टार्ट कर दी जाए, क्योंकि टाइम पता नहीं कितना है लेकिन कम है, ठीक है। तो मैंने सोचा है कि जो आपकी जो कार्डियो के साथ साथ Integumentary ये भी आपकी PT 2 जो है इसका एक सब्जेक्ट है, ठीक है, इंपॉर्टेंट पार्ट है। और क्वेश्चन इसमें से भी आते हैं, 300 नंबर का पेपर है ना, तो इसकी जो डिवीजन हैं कि किसमें से कितने क्वेश्चन आते हैं, किसमें से लॉन्ग आएगा, I guess इसका एक लॉन्ग भी आता है, तो वो मैं आपको बाद में बता दूंगी कि इसकी क्या डिवीजन होती है। तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट है और इंटरेस्टिंग भी है, समहाउ ड्राई भी है, लेकिन फर्स्ट लेक्चर इसका थोड़ा बोरिंग लगेगा आपको, उसके बाद के लेक्चर्स इंटरेस्टिंग हैं। सो स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा जो आज फर्स्ट है वो इंट्रोडक्शन है स्किन एसेंशियल ऑर्गन, ठीक है। तो इंट्रोडक्शन पहले सबसे पहले Integumentary System के साथ कि Integumentary System जो है ये आपकी बॉडी को प्रोटेक्ट कर रहा है डैमेज से। आपकी स्किन क्या कर रही है, आपकी स्किन आपको बहुत सारी चीज़ों से प्रोटेक्ट करके बैठी है, ठीक है। आपके अंदर जो ऑर्गन्स हैं उनको प्रोटेक्ट करने के लिए अल्लाह पाक ने स्किन बनाई है, ठीक है। तो Integumentary System में दो चीज़ें आ जाती हैं, स्किन आती है, अपेंडेजेस आती हैं। Integumentary System के डिफरेंट फंक्शंस होते हैं, जो कुछ स्पेसिफिक हैं वो ये है, वाटर प्रूफ है, ठीक है। वाटर जो है आप उनकी बॉडी को लगेगा, अंदर नहीं चला जाएगा। कुशन के तौर पे काम करता है, protect the deeper tissues, excrete करती हैं यहाँ से जो वेस्ट होते हैं आपके एक्सक्रीट कर देती है स्किन टेम्परेचर रेगुलेशन में। और इसके अलावा इसके ऊपर सेंसरी रिसेप्टर्स लगे होते हैं तो सेंसेशंस जाती हैं, ठीक है। प्रेशर की, टेम्परेचर की, पेन की सेंसेशंस आपको फील हो जाती हैं। उसके अलावा Integumentary System जो है वो विटामिन डी की सेंसेस में भी रोल प्ले करता है, ठीक हो गया। स्किन के बारे में थोड़ा सा इंट्रोडक्शन कि आपकी बॉडी का लार्जेस्ट ऑर्गन है ये स्किन, और ये उतना ही इंपॉर्टेंट है जितने बाकी मेजर ऑर्गन्स होते हैं, ठीक है। स्किन जो है उन्होंने कहा कि आपको यहाँ पे उन्होंने बात जो लिखी है मैं उसी को ट्रांसलेट करूँगी कि ऑर्गन फंक्शन की बेटर अंडरस्टैंडिंग हो जाती है स्किन से, क्योंकि स्किन जो होती है एक तो नेकेड आई से इसके जो फंक्शंस होते हैं ना आपको नज़र आ रहे हैं कि अगर स्वेट ग्लैंड्स हैं तो स्वेट रिलीज़ हो रही है, टेम्परेचर रेगुलेशन हो रहा है, बहुत सारे इसके फंक्शन जो हैं आपको नेकेड आई से नज़र आ जाते हैं। तो इसलिए आपको ऑर्गन्स जो होते हैं उसके डिफरेंट फंक्शंस होते हैं, तो वो उसको आपको बेटर अंडरस्टैंडिंग में हेल्प आउट करती है। दूसरी चीज़ ये है कि कम्युनिकेट करती है कि अंदर का जो माहौल है ना वो आपको स्किन से पता चल जाता है। लाइक अगर अंदर ये फीवर चल रहा है ना तो आपको स्किन से पता चल जाएगा फीवर है, ठीक है, तो ये कम्युनिकेट करती है इंटरनल फिजियोलॉजिकल इंफॉर्मेशन को, उसके अलावा एक्सटर्नल स्टिमुलाई को भी रिएक्ट करती है कि सन से एक्सपोजर हुआ है, आपके अंदर मेलानोसाइट्स बनते हैं, विटामिन डी बनता है, जो भी वो होता है, ठीक है, तो ये रिएक्ट करती है एक्सटर्नल स्टिमुलाई से भी, इंटरनल से भी करती है। उसके अलावा कोई टॉक्सिन्स वगैरह जो आपको फेस करना पड़ते हैं, और इवन साइकोलॉजिकल स्टिमुलाई जो है उसको भी स्किन रिस्पॉन्ड करती है। आपको डर लगता है, आपके जो ये स्किन के हेयर्स होते हैं ये खड़े हो जाते हैं, क्या गूज बम्प्स जो होते हैं, तो स्किन साइकोलॉजिकल रिएक्शन को भी रिस्पॉन्ड कर रही है, इंटरनल एक्सटर्नल के अलावा साइकोलॉजिकल को भी। पर स्किन जो है एक वेजल के तौर पे उन्होंने इसको कहा है कि जो भी इसके अंदर से आप चीज़ें रिसीव भी कर सकते हैं, ठीक है, ट्रांसपोर्ट भी करती है, एक्सेप्ट भी करती है, एक्सपेल भी करती है, ठीक है, कि एक्सपेल कैसे कि आपके जो इलेक्ट्रोलाइट्स हैं और जो वेस्ट्स हैं वो स्किन के थ्रू रिलीज़ हो जाते हैं। उसके अलावा एक्सेप्ट भी करती है डिफरेंट चीज़ें, ठीक है, तो इसके डिफरेंट फंक्शंस हैं। इसको उन्होंने कह दिया ये कंटेनर भी है, डिफेंडर भी है, रेगुलेटर भी है, ब्रीदर भी है, फीलर भी है, अडेप्टर भी है। इसके बहुत सारे फंक्शन हैं। अब जो है बात आ जाती है स्किन की लेयर्स की। स्किन जो होती है इसकी थिकनेस डिफरेंट जगह पे डिफरेंट होती है, ठीक है, लेकिन इसकी जो लेयर्स होती हैं बेसिक वो दो होती हैं। प्राइमरी लेयर्स जो होती हैं एपिडर्मिस और डर्मिस, और डर्मिस के नीचे जो होता है वो होता है सबक्यूटेनियस टिश्यू, उसको हम हाइपोडर्मिस भी कह देते हैं, ठीक है। तो जो दो लेयर्स हैं इनको फर्दर जो है हेयर फॉलिकल्स की बेस पे, पिगमेंटेशन की बेस पे, सेल फॉर्मेशन की बेस पे, ग्लैंड मेकअप की बेस पे, ब्लड सप्लाई की बेस पे इनको फर्दर डिफरेंशिएट कह रही हूँ, क्लासीफाई कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हेयर्स वगैरह के बेस पे इन्होंने ना दो जनरल टाइप्स बनाई हैं स्किन की, कि स्किन थिन और हेयरी होती है और थिक और हेयरलेस। थिन और हेयरी मोस्टली आपकी जो बॉडी है वो थिन और हेयरी स्किन पर कंसिस्ट कर रही है, ठीक है। और जो थिक और हेयरी हेयरलेस जो स्किन होती है वो लाइक आपके पाम्स हैं, आपके जो हील का एरिया है, यहाँ पे ये स्किन थिक है और यहाँ पे बाल नहीं होते। सो ये दो तरह की उन्होंने स्किन की टाइप्स बताई। अब जो स्किन की लेयर्स होती हैं ये हम लोग साथ साथ पढ़ते हैं, ठीक है। यहाँ पे एक बार देख लें, एपिडर्मिस होती है, एपिडर्मिस के नीचे डर्मिस होती है, देन हाइपोडर्मिस, सबक्यूटेनियस टिश्यू होता है, ठीक है। सबसे पहले एपिडर्मिस आपको पता होना चाहिए, सबसे ज़्यादा बल्कि सबसे सुपरफिशियल जो सबसे ऊपर वाली लेयर है वो एपिडर्मिस है, ठीक है। इसका काम है फर्स्ट बैरियर, कोई भी इशू आएगा, कोई भी मसला आएगा, सबसे पहले इसको आएगा अगर बाहर से आ रहा है तो, ठीक है। वो protection from the invasion of foreign substance into the body. The principal cell of the epidermis is called keratinocyte. जो स्किन के सेल्स होते हैं, एपिडर्मिस के सेल्स होते हैं, उनको हम कैराटिनोसाइट्स कहते हैं। और एपिडर्मिस को फर्दर फाइव लेयर्स में डिवाइड कर दिया जाता है, स्ट्राटास कहते हैं एक लेयर को। तो स्ट्रैटम जर्मिनेटिवम, ठीक है, इसको सिंपल पढ़ लें, स्ट्रैटम जर्मिनेटम, नाम क्या बता रहा है, जर्मिनेटम, जर्मिनेशन हो रही है, ठीक है, सेल्स बन रहे हैं, ठीक है। जर्मिनल सेल्स प्रोवाइड करती है necessary for the regeneration of the layers of the epidermis, कि इसमें क्या हो रहा है, ये सेल्स बना बना के दे रही है, ठीक है, जितने एपिडर्मिस के अंदर सेल्स बन रहे हैं वो बना कौन रही है, जर्मिनेटिवम, स्ट्राटम जर्मिनाटम इसको कह लेते हैं। उसके बाद germinal cells are separated from the dermis by thin layer of basement membrane एक होती है जिससे डर्मिस और एपिडर्मिस के दरमियान में होती है, ठीक है। फिर ये सेल्स जो होते हैं ये एपिडर्मिस के ही कहलाते हैं, ठीक है, इसको सेपरेट किया होता है, ठीक है। होता क्या है कि जर्मिनेशन में क्या होता है, माइटोसिस होती है, एक से दो सेल बनते हैं इस तरह। तो सेल्स की जब डिवीजन होती है देन वो फर्दर मैचो-, मेच्योर होते हैं। ये सारे प्रोसीजर को क्या कहते हैं, कैराटिनाइजेशन, ठीक है। और जब ये माइग्रेट हो जाते हैं फिर ये आगे सरफेस की तरफ आना शुरू हो जाते हैं। अगली लेयर होती है स्ट्रैटम स्पाइनोजम। जो सेल्स बन रहे होते हैं ना स्ट्रैटम जर्मिनोसम, क्या नाम था, जर्मिनेटम, जर्मिनेटम से जो बन रहे हैं वो सारे सेल्स जो होते हैं वो कलेक्ट होते हैं एक जगह पे, एक्यूमुलेट होते हैं, ठीक है। तो इसका उनकी जो इसको कहते हैं प्रिकल सेल लेयर, क्यों? क्योंकि इनकी जो करेक्टरिस्टिक प्रिकल्स बन जाते हैं, प्रिकल्स कांटे टाइप को कहते हैं, ठीक है। तो ये जो सेल्स होते हैं ये आपस में कनेक्ट करते हैं, ठीक है, एक्यूमुलेट होते हैं, इनके डेस्मोसोम्स होते हैं, ज-, आपस में कनेक्शंस होते हैं, ठीक है, आउटर सरफेस पे। तो इन शॉर्ट ये है कि जो सेल्स बनते हैं वो एक्यूमुलेट होते हैं, ठीक है, आउटर सरफेस पे, तो उसको उनकी करेक्टरिस्टिक पिकल्स, प्रिकल्स मौजूद होते हैं, जिसकी वजह से इसको प्रिकल सेल लेयर कहते हैं। और ये है स्ट्रैटम स्पाइनोजम कि जो सेल वहाँ बने ये यहाँ आ गए। उसके बाद आ जाता है ग्रैन्यूलोसम। ग्रैन्यूलोसम नाम से शो कर रहा है ग्रैन्यूल्स, ठीक है, कि जो सेल बने मेच्योर हुए, कैराटिनोसाइट्स हमने कहा बनते हैं, ठीक है, उसके अंदर कैराटिन की एक्यूमुलेशन, जब मैचुरेशन हो रही होती है ना तो उसके अंदर कैराटिन जमा हो रही होती है, एक्यूमुलेशन हो रही होती है। इस प्रोसेस को हम कहते हैं कैराटिनाइजेशन, ये हमें पता पहले भी हमने देख लिया है। तो सेल्स जो होते हैं स्ट्रैटम ग्रैन्यूलोसम के ड्यूरिंग मैचुरेशन इनके अंदर क्या बनता है, एक्यूमुलेट होते हैं डेंस बेजोफिलिक कैराटिनोहाइलिन ग्रेन्यूल्स, ठीक है, बेजोफिलिक कैराटिनोहाइलिन ग्रेन्यूल्स, ये थर्ड लाइन पे लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये अंदर एक्यूमुलेट होते हैं इसके अंदर बेजोफिलिक है। इनका काम क्या है कि लिपिड, लिपिड से बने होते हैं, ठीक है। तो इनके अंदर डेस्मोसोमल कनेक्शंस भी मौजूद होती हैं। ये वाटर प्रूफ, प्रूफ लेयर है जो कि फ्लूइड लॉस से बचाती है। वाटर जहाँ पे ये लिपिड की बनी हुई है ना, तो ये वाटर प्रूफ है, यहाँ से आपकी जो बॉडी का जो वाटर है वो लूज़ नहीं होने देंगी ये, ठीक हो गया। उसके बाद ये फ्लूइड लॉस को बचा लेती है। देन आ जाती है ल्यूसिडम। यहाँ पे उन्होंने बताया कि आपकी एपिडर्मिस जो है आपकी पूरी बॉडी के ऊपर थिकनेस इसकी वेरी करती है, कहीं पे ज़्यादा है कहीं पे कम है, ठीक है। तो लाइक हैंड्स और सोल्स पे थिक होती है, और जहाँ थिक होती है वहाँ ल्यूसिडम ज़्यादा होती है, ठीक है। तो ये इसका काम सिर्फ इतना है कि ग्रैन्यूलोसम और स्ट्रैटम कॉर्नियम के दरमियान ट्रांजिशन, ठीक है। और उसके बाद आ जाता है कॉर्नियम, ये पांचवी है, पाँच, फिफ्थ जो लेयर है। इसमें क्या होता है कि जो सेल अक्यूमुलेट्स कैराटिनो हाइलिन ग्रेन्यूल्स, हमने कहा था ग्रैन्यूलोसम में ग्रे-, अ, ग्रेन्यूल्स जमा होते हैं, ठीक है। तो ग्रेन्यूल्स जमा होते हैं, it is thought that rupture of lysosomal membrane release lysosomal enzymes that eventually cause cell death.
अब एक प्रोसीजर चल रहा है कि जर्मिनेटम ने क्या किया कि सेल्स बनाए, एक्यूमुलेट कहाँ हुए स्पाइनोजम के लेवल पे, then mature हो गए हैं, उसके अंदर ग्रेन्यूल्स आए हैं, ग्रेन्यूलोसा, ग्रेन्यूलोसम यही था शायद ना, तो उसके अंदर ग्रैन्यूल्स बने हैं। अब ये ग्रैन्यूल्स बने हैं तो फर्दर अब टूटेंगे भी, सेल बनता है तो उसने ख़त्म भी होना होता है। तो होता है इस तरह है कि लाइसोसोम जो होते हैं वो उसकी मेम्ब्रेन रप्चर होती है या लाइसोसोमल मेम्ब्रेन रिलीज़ होते हैं और उनका काम है सेल की ब्रेक डाउन कराना, ठीक है। तो जो डाइंग सेल्स होते हैं, मेच्योर सेल्स के साथ साथ डाइंग सेल्स जो होते हैं, डेड और डाइंग सेल्स को मिला के क्या बनता है, स्ट्रेटम कॉर्नियम, ठीक है। मेच्योर सेल्स तो होते ही हैं, इसके अलावा डेड और डाइंग सेल्स भी मौजूद हैं, ठीक है। मेच्योर होंगे तो उन्होंने ही डेड होना है ना आगे। तो deeper cells of the stratum corneum retain their desmosomal junction के जो डीपर सेल्स होते हैं वो डेस्मोसोमल जंक्शन के साथ अपनी जगह पे पड़े हुए हैं, लेकिन नीचे से ग्रैन्युलो जर्मिनेटम जो है वो अपने काम करती जा रही है, उसने सेल्स बनाते जाना है। जब नए सेल्स आएंगे तो जो ऊपर जो मेच्योर सेल्स हैं उनको धक्का लगा के उनकी जगह पे आ जाएंगे, ठीक है। तो फिर जो बाकी वो सरफेस के ऊपर आ जाएंगे जो पुराने सेल्स थे, फिर वो आहिस्ता आहिस्ता जो है उनकी ब्रेक डाउन हो जाती है, लाइसोसोमल वाला काम चल रहा है, ठीक है। तो ये फिर रिमूव हो जाता है, डिस्क्वेमेशन का प्रोसेस होता है जिसको कहते हैं, ठीक है। उसके बाद आ जाती है डर्मिस। डर्मिस क्या है, ये सेकंड लेयर होती है, इसका काम है थर्मो रेगुलेशन का। और दूसरा आपकी एपिडर्मिस में आपने कहीं भी वैस्कुलर सप्लाई नहीं पड़ी, ठीक है, लेकिन सेल्स बन रहे हैं, सारा काम चल रहा है, उसको न्यूट्रिशन तो चाहिए, उनकी ब्लड सप्लाई नहीं है तो उसको न्यूट्रिशन कौन प्रोवाइड कर रहा है, डर्मिस, ठीक है। तो इसके दो काम है, एक तो थर्मो रेगुलेशन, दूसरा एवैस्कुलर जो एपिडर्मिस है उसको न्यूट्रिशन सप्लाई करना, ठीक है। डर्मिस जो होती है इसको दो जोन में डिवाइड कर देते हैं, पैपिलरी डर्मिस और रेटिकुलर लेयर। फंक्शन इसका फिर से वही बात उन्होंने कर दी। अब इसके फंक्शंस की बात करेंगे कि एक तो इसका काम है कोलेजन को सक्रीट करना। अगर ये कोलेजन को सिक्रीट करे तो आपको पता है कोलेजन इलास्टिन और ग्राउंड सब्सटेंस को, सॉरी इसके अंदर फिब्रोब्लास्ट्स होते हैं, सिर्फ ये कोलेजन को रिलीज़ नहीं कर रही, इसके अंदर फिब्रोब्लास्ट होते हैं, ठीक है, जो कि सक्रीट करते हैं कोलेजन को, इलास्टिन को और ग्राउंड सब्सटेंसेस को, ठीक है। इनका काम है, ये जो सारे सब्सटेंसेस है ये आपकी स्किन को सपोर्ट इलास्टिसिटी देते हैं, ठीक है। कोलेजन का काम ही यही है, इलास्टिन और ये सारे, तो ठीक है। तो आपकी स्किन की जो सपोर्ट है, इलास्टिसिटी है, वो किसके अंडर है, डर्मिस के अंदर। उसके बाद इसके अंदर इम्यून सेल्स भी होते हैं कि अगर कोई चीज़ एपिडर्मिस से आ गई है, ठीक है, एपिडर्मिस में कोई इम्यूनिटी वाला काम नहीं हमने देखा, तो एपिडर्मिस से कोई चीज़ अगर पास होके आ गई है तो डर्मिस के अंदर इम्यून सेल्स होते हैं, इसको आगे नहीं जाने देंगे। अब इसकी दो टाइप्स हमने पढ़ी थी, पैपिलरी डर्मिस पढ़ी सबसे पहली है। पैपिलरी डर्मिस जो होती है, जो वैस्कुलर नेटवर्क हमने कहा कि ब्लड सप्लाई के लिए चाहिए होते हैं, वैस्कुलर नेटवर्क्स इसके अंदर होते हैं, इसकी ब्लड सप्लाई इसके अंदर मौजूद है। तो इसके फिर काम क्या है कि एपिडर्मिस जो कि एवैस्कुलर है उसको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करना, दूसरा थर्मो रेगुलेशन, ठीक है। तो ये पैपिलरी डर्मिस के दो काम हो गए। वैस्कुलेचर is organised, तो इसके अंदर जो वैस्कुलेचर है वो ऑर्गेनाइज होता है कि जब कभी ब्लड फ्लो इंक्रीज़ करना हो, डिक्रीज़ करना हो, हीट को कंजर्व करना है, डिसिपेट करना है, तो ये इसके अंदर सारा सिस्टम सेट है।
ठीक है। Vasculature interdigitates in areas called dermal papillae. Dermal papillae के लेवल पे जो होते हैं वैस्कुलेचर इंटरडिजिटेट करता है। Papillary dermis is also contain the free sensory nerves. तो यहाँ पे सेंसरी नर्व सप्लाई भी है, ठीक है, जिसको Meissner corpuscles in high sensitive area, ये इन स्ट्रक्चर्स में पाए जाते हैं। नर्व एंडिंग्स होती हैं, ठीक है, हाईली सेंसिटिव एरियाज के अंदर होते हैं, जिसको मीजनर कॉर्पसल्स कहते हैं। उसके बाद रेटिकुलर डर्मस होती है। रेटिकुलर डर्मस क्या है कि डेंस इरेगुलर कनेक्टिव टिश्यू। इसका और पेपिलरी लेयर का जो डिफरेंस है वो ये है कि उसके अंदर लूज कनेक्टिव टिश्यू था, इसके अंदर डेंस इरेगुलर कनेक्टिव टिश्यू है। वो लूज था, ये डेंस है। Reticular layer of the dermis is important in giving the skin it overall strength and elasticity. ठीक है, ये डेंस किस्म का कनेक्टिव टिश्यू है ना, तो काम इसका फिर यही है स्ट्रेंथ और इलास्टिसिटी प्रोवाइड करना। ठीक है, as well as housing other important epithelial derived structures such as gland and hair follicles. तो जो बाकी ग्लैंड्स और हेयर फॉलिकल्स होते हैं वो इस इस लेयर के अंदर होते हैं। देन आ जाता है, हमने कहा था हमारा Integumentary System दो चीज़ों पे कंसिस्ट करता है, स्किन और अपेंडेजेस पे। तो अपेंडेजेस क्या होती हैं हमारी hair follicles, sweat glands, sebaceous glands, which are all embryologically epidermal in origin. अगर आप इनकी एम्ब्रियोलॉजी देखी जाए तो ये एपिडर्मल से डिराइव हुए हैं। देन सबक्यूटेनियस लेयर होती है, ये फैट की लेयर होती है, ये अंडरलाइंग स्ट्रक्चर और स्किन के दरमियान एक लेयर है, ठीक है, डिफ्रेंशिएट कर रही है कि नीचे इसके ऑर्गन्स आ जाते हैं, आपकी बॉडी आ जाती है, ठीक है, बाकी जो चीज़ें आ जाती हैं, और इससे ऊपर स्किन है, तो इनके दरमियान क्या है, सबक्यूटेनियस लेयर। नाम से पता चला क्यूटेनियस स्किन के नीचे है। It provides insulation and energy reserve and a cushion. Insulation दे रही है, एनर्जी रिजर्व दे रही है, कुशन के तौर पे एक्ट कर रही है। इसके अंदर ब्लड सप्लाई, ब्लड वेसल्स मौजूद होती हैं जिन्होंने पास आउट होकर जाना होता है डर्मिस के अंदर। उसके बाद सबक्यूटेनियस लेयर जो है डर्मिस को अंडरलाइंग स्ट्रक्चर्स के साथ अटैच कराती है। फिजियोलॉजी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको स्किन के फंक्शंस पता होने चाहिए। मुझे लगता है अगर इसमें से कोई क्वेश्चन आएगा तो या वो टाइप्स पूछ लेंगे किसी डर्मिस की या एपिडर्मिस की या फिजियोलॉजी। मुझे इसके क्वेश्चंस का अभी आइडिया नहीं है, मैं नेक्स्ट लेक्चर में आपको इंपॉर्टेंट बताऊंगी। तो फिजियोलॉजी जो है इसके फंक्शंस आपको पता होना चाहिए कि लिविंग टिश्यू और ऑर्गन्स को, मतलब यानी कि आपके टिश्यूज़ और ऑर्गन्स को प्रोटेक्ट करना, इन्फेक्शियस ऑर्गेनिज्म से बचाना, आपको डिहाइड्रेशन से बचाना, टेम्परेचर चेंजेस से बचाना, होम्योस्टेसिस को मेंटेन रखना, आपके वेस्ट मटेरियल्स को निकाल देना बॉडी से, आपको सनबर्न से बचा के रखना, अगर आपको कोई पेन, हीट और कोल्ड कोई भी ऐसी चीज़ होती है उसको फील कराना कि भाई अपने आप को बचा लो, ठीक है। तो रिसेप्टर के तौर पे एक्ट भी करती है, विटामिन डी भी बना के देती है, वाटर का स्टोर है, फैट का, ग्लूकोज का, विटामिन डी का, तो इतने सारे फंक्शन हैं इसके।
उसके बाद स्किन की असेसमेंट आपने करनी है तो ये अनइम्पॉर्टेंट सी चीज़ें आ गई कि आपने temperature, colour, moisture, turgor, intact skin देखनी होती है। टेम्परेचर में कि अगर नॉर्मल है तो नॉर्मली तो वार्म होता है ना, तो अगर ज़्यादा वार्म है तो इन्फ्लेमेशन चल रही है, अगर ज़्यादा ठंडा है तो ब्लड सप्लाई नहीं है। कलर जो होता है ये पेलनेस, इंटेंसिटी पेल किस्म की होती है इंसान की। नॉर्मल कलर टोन जो होती है, अगर हाइपर पिगमेंटेशन या हाइपर पिगमेंटेशन हो सकती है, रीज़न क्या है, मेलानिन की डेपोजिशन, जिसमें जितनी मेलानिन है वो उतना डल कॉम्प्लेक्शन का होगा। फिर मॉइस्चर है, ड्राई है आपकी स्किन या मॉइस्ट है। टर्गर ये होता है कि अगर आप स्किन को खींचो, ठीक है, अगर फ़ौरन अपनी जगह पे आ जाती है तो टर्गर नॉर्मल है, ठीक है, अगर नहीं आती तो फिर तो कम है। इंटेग्रिटी ये है कि कोई ओपन एरिया नहीं होना चाहिए, कहीं पे स्किन पे लीजन नहीं होना चाहिए, ठीक है, स्किन की कोई इंजरी होगी तो इंटेग्रिटी ख़राब होगी। देन स्किन के रेजिलियंस पे क्या चीज़ें अफेक्ट करती हैं, स्किन की ageing, critical illness, malnutrition and dehydration, excess moisture और skin condition that cause dryness. Hallmarks of ageing, skin के अगर किसी बंदे को एजिंग हो रही है, स्किन मतलब बूढ़ी हो रही है, तो क्या चीज़ें होंगी, कुछ चीज़ें होंगी डिक्रीज़, क्या चीज़ें होंगी, डर्मस की थिकनेस, ठीक है, कि यानी कि आपकी स्किन थिन होना शुरू हो जाती है, फैटी लेयर्स कम होने शुरू हो जाती है, इसलिए जो बूढ़े लोग होते हैं उनके हाथों पे और टांगों की जो स्किन होती है लूज़ होती है, ठीक है। Amount and flexibility of collagen जो होती है वो भी कम हो जाती है, इलास्टिन फाइबर, इसकी वजह से स्किन लूज़ होती है। साइज़ ऑफ रीट रिजेस जो होती हैं, यानी कि जो आपके हाथों में आप रिजेस देखते हो, स्किन के रिजेस अगर ये कम हो जाएगी तो नीचे फ्लैट आ जाती है ना सरफेस, तो इसकी वजह से क्या होगा कि इंजरी के चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे। ये वैसे तो प्रोटेक्शन है, ये जो रिजेस होती हैं आपकी, यहाँ पे लिखा हुआ है making the basement membrane flatter which allows the epidermis and dermis to separate more easily, ठीक है। अगर ये रिजेस होंगे तो ये इजीली सेपरेट नहीं हो पाती, लेकिन अगर ये नहीं है तो फिर इजीली कट लगेगा या थोड़ा बहुत इशू होगा तो ज़्यादा हो जाएगा। सेंसेशन और मेटाबॉलिज्म इफेक्ट डिक्रीज़ हो जाता है, आपकी स्वेटिंग कम हो जाती है, ग्लैंड्स कम हो जाते हैं, सबक्यूटेनियस टिश्यू कम हो जाता है, वैस्कुलरिटी और नंबर ऑफ कैपिलरीज कम हो जाती हैं। और क्या चीज़ें इंक्रीज़ होती हैं, एपिडर्मल रीजनरेशन का टाइम, डैमेज हुआ है, वुंड हीलिंग जो है वो बहुत स्लो हो गई है, ठीक है, वो टाइम इंक्रीज़ हो गया है, और स्किन का डैमेज सन से वो भी ज़्यादा हो जाता है। उसके बाद कॉम्प्रिहेंसिव स्किन इंस्पेक्शन असेसमेंट जो आपने करनी है, उसमें इंस्पेक्शन, पैल्पेशन, ऑल्फैक्शन, हेयर और नेल्स वगैरह चेक कर लें अपने, स्किन अल्ट्रेशन। और यहाँ ये ख़त्म हो जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो हैं मेरे अकॉर्डिंग तो इसकी टाइप्स और फंक्शंस हैं, बाकी अगर कोई पास पेपर का क्वेश्चन है तो वो नेक्स्ट लेक्चर में मैं ऐड कर दूँगी। फ़िलहाल मुझे नहीं पता इसमें क्या इंपॉर्टेंट है। दुआ में याद रखें, अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।